Welcome to next exam. आज है 23 फरवरी 2023 और 23 फरवरी 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व चिंतन दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 22 फरवरी को विश्व चिंतन दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये दुनिया भर में स्काउट गाइड्स की गर्ल्स और अन्य गर्ल्स समूह के द्वारा मनाया जाता है विश्व चिंतन दिवस। तो ये 22 फरवरी को मनाया गया। अच्छा, अभी 1 फरवरी को भारतीय तट रक्षक दिवस मनाया गया। 2 फरवरी को विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया गया। 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस और अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस मनाया गया। 7 फरवरी को सेफर इंटरनेट डे मनाया गया। 10 फरवरी को विश्व दलहन दिवस मनाया गया। 11 फरवरी को विश्व यूनानी दिवस और विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 12 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय डार्विन दिवस मनाया गया। 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाया गया। 15 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस मनाया गया। 17 फरवरी को वैश्विक पर्यटन लचीलापन दिवस मनाया गया। 19 फरवरी को छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती मनाई गई और 19 फरवरी को ही आठवां मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस मनाया गया। 20 फरवरी को पराक्रम दिवस मनाया गया और 20 फरवरी को ही विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया गया। अच्छा, 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया गया। तो फरवरी में अब तक इतने इंपोर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गुलाब चंद कटारिया ने किस राज्य के राज्यपाल के रूप में शपथ ली है? तो अभी असम के नए राज्यपाल के रूप में गुलाब चंद्र कटारिया ने शपथ ली। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। ये हैं गुलाब चंद कटारिया और अब ये असम के नए गवर्नर बन गए हैं। अब असम के बने हैं तो ये है मैप में असम।
असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। असम के चीफ मिनिस्टर कौन है? हिमंता बिस्वा शर्मा। और अब असम के नए गवर्नर बने हैं गुलाब चंद कटारिया। अच्छा, अभी असम का नया डीजीपी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह को नियुक्त किया गया। असम सरकार ने मटियाबाग हवा महल का अधिग्रहण किया है। असम के मंत्रिमंडल ने सफाई कर्मचारी आयोग बनाने के लिए विधेयक को मंजूरी दी। पूर्वोत्तर के पहले यूनानी चिकित्सा क्षेत्रीय केंद्र का उद्घाटन असम के सिलचर में किया गया। असम के मुख्यमंत्री ने बाजरा मिशन की शुरुआत की। ट्रेज बियॉन्ड फॉरेस्ट कार्यक्रम ये असम में शुरू हुआ। असम में कटी बिहू त्योहार मनाया गया। असम में कौन-कौन से त्योहार मनाए जाते हैं? कटी बिहू, बगरुम्बा, भोरताल और झुमोर, ये असम के मुख्य त्योहार हैं। अच्छा, असम में कौन-कौन से नेशनल पार्क हैं? तो काजीरंगा, मानस, ओरंग, डिब्रू सैखोवा, रायमोना और देहिंग पटकई, ये असम के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं, जिसमें से काजीरंगा नेशनल पार्क सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है। ये एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है और ये भारत का इकलौता ऐसा नेशनल पार्क है जो सैटेलाइट फोन से कनेक्ट हो चुका है। ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने 800 अरब डॉलर के मेगा प्रोजेक्ट मुकाब की घोषणा की है? तो अभी सऊदी अरब ने 800 अरब डॉलर के मेगा प्रोजेक्ट मुकाब की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। मुकाब ये दुनिया का सबसे हाईटेक शहर बनाया जाएगा, जिसकी लंबाई 400 किलोमीटर, चौड़ाई 400 किलोमीटर और ऊंचाई भी 400 मीटर होगी। तो ये दुनिया का सबसे हाईटेक शहर बनाया जाएगा मुकाब, ये सऊदी अरब में बनाया जाएगा। इस शहर में क्या होगा, लगभग एक लाख चार हजार फ्लैट्स होंगे, नौ हजार होटल्स रूम होंगे और चौदह लाख स्क्वायर मीटर का ऑफिस एरिया होगा। ये दुनिया का सबसे हाईटेक शहर होगा मुकाब, इसको सऊदी अरब में बनाया जाएगा। अब सऊदी अरब तो ये है मैप में सऊदी अरब। सऊदी अरब की कैपिटल क्या है? रियाद। सऊदी अरब की करेंसी क्या है? सऊदी रियाल। और सऊदी अरब के किंग कौन है? सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊदी। अभी सऊदी अरब से 2023 में अंतरिक्ष मिशन पर जाने वाली पहली महिला रयाना बरनावी बनी है। बरनावी, रयाना बरनावी। अच्छा, पुर्तगाल के striker Cristiano Ronaldo Al Nassr football club से जुड़ गए हैं। The line नामक दुनिया का पहला वर्टिकल शहर अभी सऊदी अरब में स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस कहाँ आयोजित हुई है? तो अभी जयपुर में 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस आयोजित हुई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे और आरपीएफ के द्वारा 18वीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस जयपुर में आयोजित हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2023 अर्जेंटीना ओपन खिताब किसने जीता है? तो अभी कार्लोस अल्कराज ने 2023 अर्जेंटीना ओपन खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। कार्लोस अल्कराज ने कैमरून नॉरी को हराया है। ये हैं कार्लोस अल्कराज, इन्होंने 2023 अर्जेंटीना ओपन खिताब जीता है। अच्छा, अभी कार्लोस अल्कराज सबसे कम उम्र के विश्व के नंबर वन एटीपी खिलाड़ी बने। एटीपी यानी कि association of tennis professionals. Novak जोकोविच ने छठा एटीपी फाइनल्स खिताब जीता है। आईटीटीएफ के एथलीट आयोग में चुने जाने वाले पहले भारतीय शरत कमल बने हैं और स्विट्जरलैंड ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर पहला बिली जीन किंग कप जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय टेलीफोन उद्योग के नए सीएमडी कौन नियुक्त हुए हैं? तो अभी राजेश राय भारतीय टेलीफोन उद्योग के नए सीएमडी नियुक्त हुए। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं राजेश राय, यही भारतीय टेलीफोन उद्योग के नए सीएमडी अपॉइंट हुए हैं। अच्छा, अभी नीति आयोग का नया सीईओ वी वी आर सुब्रमण्यम को नियुक्त किया गया। भारतीय अमेरिकी नील मोहन यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं। संयुक्त राष्ट्र सामाजिक आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्ष रुचिरा कंबोज चुनी गई। आईसीएआई ने अनिकेत सुनील तलाटी को अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है और इलाहाबाद हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश राजेश बिंदल को नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहां ओला, उबर और रैपिडो बाइक टैक्सी पर प्रतिबंध लगाया गया है? तो ओला, उबर और रैपिडो की जो बाइक टैक्सी थी इन पर अभी दिल्ली में तत्काल प्रतिबंध लगाया गया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ऐसी कंप्लेंट थी कि लोग अपनी पर्सनल बाइक्स को इस बाइक टैक्सी के रूप में यूज कर रहे थे, इसलिए Ola, Uber, Rapido bike taxi पर अब दिल्ली में प्रतिबंध लगा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बारबरा बॉसन का निधन हुआ है, वे कौन थी? तो बारबरा बॉसन ये एक अभिनेत्री थी और एमी पुरस्कार के लिए सेलेक्ट होने वाली ये अभिनेत्री थी। अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये थी एमी नामांकित अभिनेत्री बारबरा बॉसन, इनका अभी निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन की मेजबानी की है? तो अभी जर्मनी ने म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन की मेजबानी की, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। म्यूनिख सुरक्षा सम्मेलन, इसकी मेजबानी जर्मनी ने की है। यह एक वैश्विक सुरक्षा के मुद्दों पर केंद्रित सम्मेलन है। अब जर्मनी ने इसकी मेजबानी की तो यह है मैप में जर्मनी। जर्मनी की कैपिटल क्या है? बर्लिन। जर्मनी की करेंसी क्या है? यूरो। जर्मनी के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Frank Walter Steinmeier। और जर्मनी के प्रेजेंट टाइम पे चांसलर कौन है? Olaf Scholz. Next question है, हाल ही में सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए किस देश ने भारत के साथ मैत्री सांस्कृतिक साझेदारी की है? तो अभी ऑस्ट्रेलिया ने सांस्कृतिक संबंधों को बढ़ावा देने के लिए भारत के साथ मैत्री सांस्कृतिक साझेदारी की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ऑस्ट्रेलिया, तो ये है मैप में ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? Australian dollar. और ऑस्ट्रेलिया की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? एंथनी अल्बनीज। कौन है? एंथनी अल्बनीज। अच्छा, अभी जासूसी चिंताओं को लेकर ऑस्ट्रेलिया अपने कार्यालयों में जो चाइनीज कैमरे लगे हुए हैं उनको हटाएगा। ऑस्ट्रेलिया ने अपनी करेंसी से ब्रिटिश राजशाही की तस्वीरें हटाने की घोषणा की है। ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेटर बेलिंडा क्लार्क ने खुद अपनी मूर्ति का अनावरण किया है और वीना नायर को ऑस्ट्रेलिया में प्रधानमंत्री पुरस्कार मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के आगरा में 10 दिवसीय ताज महोत्सव का उद्घाटन किसने किया है? तो उत्तर प्रदेश सरकार में उच्च शिक्षा मंत्री हैं योगेंद्र उपाध्याय। इन्होंने अभी आगरा में 10 दिवसीय ताज महोत्सव का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौंच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च किया। 24 जनवरी को उत्तर प्रदेश का स्थापना दिवस मनाया गया। उत्तर प्रदेश सरकार प्रकृति और पक्षी महोत्सव के सातवें संस्करण की मेजबानी करेगी। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने लड़कियों के लिए आरोहिणी पहल प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू किया और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने बीएफएस वैश्विक संयुक्त वीजा आवेदन केंद्र का उद्घाटन किया। बीएफएस यानी कि visa facilitation centre. Next question है, हाल ही में किसने 2027 तक महिला प्रीमियर लीग के लिए शीर्षक प्रायोजन अधिकार प्राप्त किए हैं? तो अभी टाटा समूह ने 2027 तक के लिए विमेन प्रीमियर लीग की टाइटल स्पॉन्सरशिप हासिल की है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। जो विमेन प्रीमियर लीग है इसके अगले पाँच संस्करण के लिए टाइटल स्पॉन्सरशिप टाटा ग्रुप ने हासिल की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर महेंद्र मिश्रा को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना ने डॉक्टर महेंद्र मिश्रा को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया है। आप इमेज में देखिए, ये जो शेख हसीना से अवार्ड ले रहे हैं यही हैं डॉक्टर महेंद्र मिश्रा, इनको अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अभी यूनेस्को शांति पुरस्कार से एंजेला मर्केल को सम्मानित किया गया। राखी कपूर ने नाउ यू ब्रीथ के लिए गोल्डन बुक्स अवार्ड 2023 जीता है। म्यूजिक कंपोजर रेकी केजी ने प्रतिष्ठित ग्रैमी अवार्ड 2023 जीता है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए ऑस्कर नामांकन पाने वाली पहली एशियाई एम योह बनी है और अंबिका सुतन मंगड़ ने ओडक्कुझल पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दमित्री दमित्रुक को किस देश की मुक्केबाजी टीम का कोच नियुक्त किया गया? तो दमित्री दमित्रुक, इनको अभी भारत की मुक्केबाजी टीम का कोच नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। आप इमेज में देख लीजिए, ये हैं दमित्री दमित्रुक और इनको भारत की मुक्केबाजी टीम का कोच नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2023 का ज्ञानपन पुरस्कार किसे दिया गया है? तो बे मधुसूदनन नायर को 2023 का ज्ञानप्पन पुरस्कार दिया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं प्रसिद्ध कवि मधुसूदनन नायर, इनको 2023 का ज्ञानप्पन पुरस्कार दिया गया। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किसने 2023 रणजी ट्रॉफी का खिताब जीता है? तो अभी सौराष्ट्र ने पश्चिम बंगाल को हराकर 2023 का रणजी ट्रॉफी खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के 80 में ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो।
आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। INEXT exam always with you. Thanks for watching.